अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Momo dress designing. आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ट्रेंडिंग नेक जो ऑलमोस्ट हमारे पास जितने भी ब्रांड है उनकी कुर्तीज़ में ये जो स्टिच कलेक्शन होती है उसमें ये लाजमी बनी हुई आपको नज़र आएगी। तो इसके लिए सबसे पहले जो मैंने बुकरम की विड्थ ली है वो अबाउट थर्टीन इंचीज़ है और इसकी लेंथ मैंने जो ली है अबाउट फिफ्टीन इंचज़ है। आप सिक्सटीन सेवनटीन इंचज़ जितनी आपको लंबी पट्टी रखनी हो आप उसके हिसाब से इसकी लेंथ को ज़्यादा कर सकते हो। ऊपर से नेक जो है वो हम यहाँ पर वन इंच अपनी एक्स्ट्रा रखेंगे क्योंकि जब इस पर पट्टी वगैरह अटैच हो जाएगी तो ये एक से डेढ़ इंच जो है ये कम होगी। तो अबाउट मैं इसको फोर पॉइंट फाइव इंचज़ रख रही हूँ इसकी विड्थ, जो कि रेडी होने के बाद थ्री इंचज़ या थ्री पॉइंट फाइव इंचज़ के बिटवीन आएगी। सेम इसी तरीके से जो इसकी लेंथ होगी नेक की वो भी हमने एक डेढ़ इंच बढ़ा के रखनी है। मैं यहाँ पर एट इंचज़ रख रही हूँ। अगर हमें बाद में लगेगा कि हमारे पास नेक की लेंथ ज़्यादा आ रही है तो हम उसको बाद में कट भी कर सकते हैं, चेक कर लेंगे पहले स्टिच करने से। अब नीचे जो है जितना भी इसका एरिया बच रहा है अबाउट सेवन इंचज़ का बच रहा है, तो ये मैं नीचे की प्लैकेट या जो नीचे पट्टी आएगी उसके लिए मैं इसको एज it is ही छोड़ रही हूँ। अब नीचे से हमने मार्किंग करनी है। पहले हम इसकी वी शेप दे लेते हैं जो हमने एट इंचज़ तक रखी है अपनी। वी शेप देने के बाद हमने डेढ़ डेढ़ इंच की वन पॉइंट फाइव इंच की मार्किंग थ्रू आउट करनी है, ठीक है। ये देखिए ये एट इंच है और अगर हम टेढ़ा लेके आएंगे तो वन इंच एक्स्ट्रा आएगा ये हमारे पास। इसके बाद नीचे से जो है मैं यहाँ पर वन पॉइंट फाइव इंच का मार्क लगा रही हूँ, थ्रू आउट प्लैकेट का लगाएंगे, यहाँ पर मार्किंग करेंगे। सारी जगह हमने यही वन पॉइंट फाइव इंच का ही डिस्टेंस रखना है। जो हमारे पास वी शेप आ रही है यहाँ पर भी हम 1.5 इंच का ही डिस्टेंस रखेंगे और मार्किंग करेंगे। मार्किंग करने के बाद हमने इस तरीके से इसको सारे अपने मार्क्स को ज्वाइन कर लेना है और इसको कट कर लेंगे। सेंटर से भी इसको कट करके इसकी दो हम पट्टियाँ कह लें या प्लैकेट्स कह लें वो बना लेंगे। और जो आपके पास जिस फैब्रिक के ऊपर आपने पेस्ट करना है या जो सी प्लैकेट बनानी है जिस कलर में, उस फैब्रिक के ऊपर आप इसको पेस्ट करोगे। अगर आप दोनों साइड पे कट देना चाह रहे हैं तो दोनों पे कट कर, कट कर लें, अदरवाइज़ मैं यहाँ पर एक प्लैकेट पे कट देने जा रही हूँ। जिस लेंथ हम जो है इसकी टू इंचज़ और विड्थ हम इसकी वन इंच रख रहे हैं। मीन्स ये दो इंच जो है वो खुला है, जबकि आगे की तरफ जो इसका कर्व बनाएंगे हम वो वन इंच का है। और यहाँ पर हम हाफ इंच पर इसकी मार्किंग कर लेंगे। हाफ इंच पर हमने लाइन ड्रॉ कर लेनी है, वन इंच में से हाफ इंच पे हमने लाइन ड्रॉ कर लेनी है और हाफ इंच जो इसका बचेगा लेफ़्ट उसके ऊपर हमने यहाँ पर इस तरीके से एक सर्कल फॉर्म कर लेना है। ये तो मेरे ख्याल में अब सबको ही आगे होंगे कट सर्कल में कट करना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वर्क किया जा रहा है और काफ़ी टाइम से ये वर्क चल रहा है।
इस तरीके से हम अपना एक सर्कल जो है वो फॉर्म कर लेंगे और इसी के अकॉर्डिंग जो है इसी को लेते हुए हम अपनी फुल प्लेकेट के ऊपर ये कट्स बनाएंगे। यहाँ पर प्लेकेट पे भी मैंने हाफ इंच पर लाइन लगा ली है और उसके बाद हमने यहाँ पर जो इसका मिड है, ठीक है, जहाँ से हमारा कट आएगा वहाँ पर हमने जो नेक हमारी नीचे से प्लेकेट स्टार्ट हो गई तो उसी कॉर्नर पर हमने सबसे पहले अपना जो है ये सर्कल एक बनाना है ताकि हमारी नेक ऊपर से ख़राब ना हो और अगर कहीं हाफ सर्कल आ रहा है तो वो नीचे की तरफ आ जाएगा। ये देखें इस तरीके से ऊपर से हमने अपने सर्कल सारे कंप्लीट रखने हैं। सारी प्लेकेट के ऊपर मैंने इसी तरीके से जो है रखते हुए cutwork कर लिया है। अब मैं इसको कट करूँगी और उसके बाद हम इसे फैब्रिक पर पेस्ट करेंगे। मेरे पास दोनों प्लेकेट्स मेरी रेडी हो गई हैं। अगर आप दोनों पे कट देना चाहें तो दोनों पे cutwork कर लें और ये इस तरीके से कुछ इनकी लुक नज़र आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये अभी इसकी जो विड्थ और लेंथ है कि अभी हम इसको रख रहे हैं तो ये सेवन इंचीज़ ही अबाउट आ रही है, लेंथ भी और विड्थ भी। ठीक है, अब हमने इसको जो है फैब्रिक के ऊपर जॉइन कर लिया है, पेस्ट कर लिया है आयरन करने के बाद। और ये हमने दो पट्टियाँ रखी हैं ऊपर और नीचे इसकी दोनों तरफ, ठीक है ना, डबल फैब्रिक है यहाँ पर। एक के ऊपर बुकरम जो है वो पेस्ट किया गया है, दूसरा हमने इसको ऐसे ही रखा है। अब हमने इसको शर्ट के ऊपर रख लेना है और रखने के बाद हमने देखना है कि कहाँ तक हमारी प्लेकेट आ रही है और वहाँ तक हमने मार्क कर लेना है। ठीक है, अभी तक तो हम सिर्फ जस्ट नेक के पर वर्क कर रहे थे, अब हम शर्ट की cutting की तरफ आ रहे हैं कि शर्ट पर हमने इस नेक को किस तरीके से कट करना है। ठीक है, ये देखें पहले हमने इसकी चेक कर लेनी है कि कितनी इसकी हमारी पूरी नेक की लेंथ आ रही है। Then उसके बाद हमने यहाँ पर हाफ हाफ इंच का मार्क लगा देना है। हाफ इंच से भी थोड़ा बिल्कुल ज़रा सा कट करते हैं हम, तो अबाउट हाफ इंच आप रख लें इसका आइडिया कि हमने यहाँ पर तकरीबन हाफ इंच की जो है वो मार्किंग करनी है। और उसके बाद हम अपनी प्लेकेट को ऊपर रख के सेम ऊपर से पहले वी नेक कट करेंगे और then ये नीचे वाला हाफ इंच का जो गैप है उसको हमने कट कर लेना है। कट करने के बाद हम यहाँ पर दो इधर कट्स देंगे और वो हमने किस तरीके से देने हैं ये देखें, शर्ट को हमने बिल्कुल स्ट्रेट करके इस तरीके से फोल्ड करके रखना है और then हमने यहाँ पर कट देने हैं तो बिल्कुल आपके एग्जैक्ट कट्स लगेंगे। यहाँ पर छोटे छोटे से दो कट लगाने हैं प्लेकेट के लिए। नेक्स्ट अब हम इसकी stitching की तरफ चलेंगे।
देखिए जी, सबसे पहले जो हमारी cutwork वाली प्लेकेट थी उस पर हमने कर्व्स के साथ साथ इनर साइड, क्योंकि यही हमारी प्लेकेट की इनर साइड है, तो इधर हमने पहले cutwork बिल्कुल इसके साथ साथ हमने जो है सिलाई लगानी है। और यहाँ पर आप अपने स्टिच को बिल्कुल शॉर्ट रखेंगे, छोटा रखते हुए आपने इसको करना है। सेम इसी तरीके से अब दूसरी जो प्लेकेट है उसकी भी इनर साइड पर, ठीक है, आउटर साइड पर नहीं, इनर साइड पर हमने सिलाई लगा लेनी है और इसको हमने पलट लेना है। पलटने के बाद हम इसको प्रेस कर लेंगे। ये देखिए दोनों प्लेकेट्स रेडी हो गई। जो cutwork वाली हमारी प्लेकेट है इसके भी जितना एक्स्ट्रा फैब्रिक था कट करने के बाद इसे हम छोटे छोटे कट्स देंगे ताकि इसे फोल्ड करने में आसानी रहे। और उसके बाद मैंने इनको प्रेस कर लिया है पलट कर। ये देखिए हमारी दोनों प्लेकेट्स जो है यहाँ पर रेडी हो चुकी हैं। अब हम इनको शर्ट के साथ अटैच करते हैं। जो लॉन्ग पार्ट था हमारा, लंबे वाला हिस्सा, वो हम शर्ट के ऊपर वी की तरफ रखेंगे और इसको पहले हम सादे वाली प्लेकेट को फोल्ड करके सेंटर में कट दे लेंगे जहाँ से हमारे पास प्लेकेट को नीचे की तरफ मोड़ना है, ठीक है। उधर हमने हल्का सा कट लगा देना है ताकि हमें स्टिच करने में आसानी रहे। नेक के अलोंग अब हम इसको रखते जाएंगे और अब हम बिल्कुल सीधा सीधा इसको हमने स्टिच कर लेना है। जहाँ पे हमारी नेक ख़त्म हो रही है वी, वहाँ पर हमने हल्का सा कट दिया है और उसके बाद हम अपनी प्लेकेट को नीचे स्ट्रेट ले आएंगे। ये हम वहीं तक लेके आएंगे जहाँ तक हमारा कट है। बिल्कुल कट के पास लाकर हमने अपनी सिलाई को रोक देना है और स्टिच को लॉक कर देना है। सेम इसी वे में हमने दूसरी प्लेकेट को भी अटैच कर लेना है। प्लेकेट्स लगाते वक्त आप ये ख्याल रखेंगे कि आपका जो जिस साइड पे आपने बुकरम अटैच किया फैब्रिक का, वो पीस पलट कर ऊपर की तरफ आए, फ्रंट पर आए। बहुत ज़्यादा ये नेक फैशन में है। इधर भी हम उसी तरीके से कट लगा लेंगे जहाँ पर हमारा वी नेक एंड हो रहा है और नीचे से प्लेकेट को हम बिल्कुल सीधा ले आएंगे। इसको भी हमने अगेन कट तक लेके आना है। कट तक हम अपना निशान लगा लेते हैं और उसके बाद हम अपने स्टिच को लॉक कर देंगे। अब हम प्लेकेट्स को टर्न करेंगे अंदर की तरफ और इसमें cutwork की जो हमारी प्लेकेट है हम उसको ऊपर की तरफ रखेंगे। ऊपर वाला जो हमारे पास ब्लू फैब्रिक है इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और नीचे से भी स्टिच करेंगे, इसको ऊपर से भी स्टिच करेंगे। ये देखें नीचे वाली साइड भी हम इसको एक रफ स्टिच लगा देते हैं।
देन इसको प्रेस करेंगे और ऊपर वाली साइड भी हम इसके stitching कर लेंगे। ये देखें कुछ इस तरीके से लुक आ जाएगी। प्रेस करने के बाद मैंने इसको अब ऊपर से भी एक स्टिच लगा दूंगी बिल्कुल कॉर्नर पर, ताकि ये अच्छे से हमारे पास ये प्लेकेट जो है वो लॉक हो जाए। अगर आप यहाँ पर लेस अटैच करना चाहें तो आपने इस सिलाई से पहले ही लेस अटैच कर लेनी है, देन आपने इसको जो है नीचे से लॉक कर देना है। अब यहाँ पर जो सीम अलाउंस था उसको हमने अंदर की तरफ रखते हुए उसके ऊपर ऊपर बिल्कुल एक पैर के डिस्टेंस से हमने इधर सिलाई लगा देनी है। इससे क्या होगा, हमारा प्लेकेट का जो जितना भी अंदर फैब्रिक है वो लॉक हो जाएगा। ये देखें इस तरीके से। अब हम इसकी लेंथ चेक कर लेते हैं और नेक की, और देख लेते हैं इसकी विड्थ कितनी है। अबाउट सेवन इंचज़ लेंथ और सेवन इंचज़ ही हमारे पास इसकी विड्थ आ रही है। तो जब हम इसके शोल्डर ज्वाइन कर लेंगे तो ये बाकी का हाफ इंच कम हो जाएगा। अब देखें जी, यहाँ से नीचे से हमारी प्लेकेट जो है अभी ओपन है, इसको हमें क्लोज़ करना है तो बिल्कुल cutwork के अलॉन्ग अलॉन्ग नीचे की तरफ हम इसके सिलाई लगा लेंगे। ये देखें इस तरीके से नीचे से मैं स्टार्ट कर रही हूँ। कॉर्नर्स पर सिलाई नहीं लगाएंगे, अदरवाइज़ हमारा जो cutwork है वो प्रोमिनेंट नहीं होगा। तो इसलिए हम कट्स के अलॉन्ग अलॉन्ग जहाँ तक हमारे पास कट हाफ इंच तक आ रहे थे तो वही हाफ इंच तक हमने बिल्कुल ऐसे स्ट्रेटन लाइन लगा लेनी है, स्टिच लगा लेना है और स्टिच को लॉक कर देना है। This is the final look of our neck. देख सकते हैं आप कितनी अच्छी इसकी लुक आई है। बैक भी मैंने इसके साथ ज्वाइन कर ली है। इसके ऊपर आप कोई सी एक्सेसरी लगा सकते हो, बटन पट्टी चली हुई है वो लगा सकते हो, इस तरह के बटन यूज़ कर सकते हो, टसल्स यूज़ कर सकते हो, सेम कलर में यूज़ कर सकते हैं आप, या आप ये इसमें जो कंट्रास्ट में ब्लू कलर आ रहा है उसमें आप लगा सकते हैं, या एज इट इज़ रहने दें तो भी इसकी बहुत ही अच्छी लुक आती है। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.